नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Prelims mantra में। आज की डेट है 23 जून 2023। आइए शुरुआत करते हैं आज की डिस्कशन की। आज के पहले आर्टिकल में हम बात करेंगे इंडिया यूएस डील के बारे में। देखिए, आप सभी को पता होगा अभी भारत के जो प्रधानमंत्री हैं ये यूएस की विजिट पे गए हुए हैं, तो यहाँ पर कुछ ट्रेड डील्स हुई हैं यूएसए और हमारे बीच में। तो सबसे पहले इनके बारे में जान लेते हैं। देखिए, जेट इंजन्स को लेके एक टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के लिए हमारे बीच में एमओयू साइन हुआ है। One is your General Electrics जो कि यूएसए की कंपनी है, और हेल, इसके बीच में ये एमओयू साइन हुआ है जहां पर तेजस जो हमारे एयरक्राफ्ट्स हैं उनमें ये हमारी हेल्प करेंगे। अब ये एक इंपॉर्टेंट डील है क्योंकि इंडिया में इंडिजिनसली हम एयरक्राफ्ट को बिल्ड कर पाएंगे तो आने वाले भविष्य में हमारे पास अवसर रहेगा कि हम और बेहतर इसमें कर सकें। इसके अलावा इंडस एक्स करके एक इनोवेशन प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया जाएगा जहां पर हम फोस्टर करेंगे कहीं ना कहीं डिफेंस के आपस के कोलैबोरेशन को। देखिए, अब जैसे हम ये जेट्स को आपस में बना रहे हैं, इसी तरह से और भी बहुत सी चीज़ों में हम एक साथ आ सकते हैं, तो वो क्या-क्या चीज़ें हो सकती है वो इस प्लेटफॉर्म पे डिस्कस किया जा सकता है। साथ के साथ अभी हाल फिलहाल में यूएसए हमारे चिप मार्केट और सेमीकंडक्टर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करेगा। अभी रिसेंटली आपने माइक्रॉन के बारे में भी सुना होगा जो भारत में निवेश कर रहा है सेमीकंडक्टर सेक्टर में, और ऐसे और भी बहुत से निवेश आने वाले हैं। तो यहाँ पर किन-किन सेगमेंट में यहाँ निवेश होगा, तो एक चिप असेंबली में और टेस्टिंग फैसिलिटीज़ में, क्योंकि देखिए चाइना के ऊपर यूएसए अपनी डिपेंडेंसी कम करना चाहता है और वो चाहता है कि उसके जो ज़्यादा करीब लोग हैं उनको ऐसे अवसर मिले या उनके होम ग्राउंड, या आप कह सकते हो कि यूएसए में ये टेस्ट फैसिलिटीज़ हों। तो यहाँ पर इंडिया के पास कहीं ना कहीं यूएसए से इन्वेस्टमेंट आने का मौका रहेगा क्योंकि इसके ऊपर भी डील साइन हुई है। यहाँ पर चौथा सेगमेंट रहा है स्पेस सेक्टर। देखिए, अल्टमिस अकॉर्ड जो कि लूनर मिशन है आपका यूएसए का, और एक ये कह सकते हैं कि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है वर्ल्ड लेवल पे अगर हम बात करते हैं, क्योंकि मोर देन 20 कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। तो इंडिया ने भी अब डिसाइड किया है कि वो अल्टमिस अकॉर्ड का पार्ट बनेगी, तो ये एक अच्छी खबर है। इसके अलावा 2024 में जो इंटरनेशनल स्पेस सेंटर को भेजा जाएगा उसमें भारत पार्टिसिपेट करेगा और भारत की ह्यूमन स्पेस फ्लाइट के अंदर यूएसए हमारी हेल्प करेगा। अगर बात की जाए मेडिकल सेक्टर की, तो नई दवाइयों को ढूंढने में, कैंसर, डायबिटीज़ की, और उन्हें डायग्नोस्टिक करने के लिए हम एक दूसरे के साथ हेल्प करेंगे, कोलैबोरेट करेंगे। लास्ट में जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है जैसे क्वांटम कंप्यूटिंग, एआई, इसमें यूएसए के साथ हम पार्टिसिपेट करेंगे। अब देखिए इस विजिट की महत्व क्या है, इसको आपको समझना चाहिए मेंस पर्सपेक्टिव से थोड़ा। देखिए, अगर बात की जाए चाइना का डोमिनेंस काफ़ी इंक्रीज हो रहा है, तो यूएसए को भी चाहिए कि उसके पास कुछ स्ट्रॉन्ग अलाइज हो। जैसे चाइना के पास रशिया है, क्योंकि रशिया बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है चाइना के ऊपर, जैसे रशिया से वो तेल खरीदता है, प्लस चाइना की जो करेंसी है वो आईएमएफ बास्केट में आती है। अब इसकी वजह से इंटरनेशनल ट्रेडिंग में चाइनीज़ करेंसी का इस्तेमाल कर सकता है रशिया। अब भारत के साथ तो ये होता है रशिया को पेमेंट को लेके बहुत परेशानी आती है, तो इतना ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं रहता है रशिया का इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर, या आप ये कह सकते हो एक्सपोर्ट जो रशिया हमारे को करता है उसमें रशिया को कई बार घाटा भी होता है। अब ये चीज़ तो हमें समझ में आ रही है कि भाई चाइना के बहुत ज़्यादा रशिया करीब जा रहा है, बट यूएसए भी तो इस बात को समझता होगा ना, यूएसए को भी तो कोई इंडिया जैसा अलाय चाहिएगा। अब दूसरा पॉइंट ये है कि अभी रिसेंटली चाइना और यूएसए के बीच में मीटिंग हुई, अब एंटोनी जी ने जब यहाँ पर चाइना में विजिट किया तो उसके बाद कुछ बातें हुई कि भाई चाइना और यूएसए के रिलेशनशिप अच्छे हो जाएंगे। अब यहाँ इंडिया को भी तो पिक्चर क्लियर करनी होगी ना, क्योंकि देखिए चाइना के साथ इंडिया के रिश्ते इतने अच्छे नहीं हैं। अब यूएसए के भी रिश्ते अच्छे नहीं होते हैं तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। But at the same time यहाँ पर आपको ये भी समझना होगा कि अगर यूएसए और चाइना के रिलेशन इंप्रूव होते हैं तो इससे इंडिया के लिए भी एक पॉजिटिव है। अब पॉजिटिव क्या है इसको आपको एक पॉइंट में मैं समझाता हूँ। देखिए इंडिया से चाइना जो है दुखी इसलिए है क्योंकि हम बहुत ज़्यादा करीब चले गए हैं यूएसए के। अब चाइना को ये लगता है कि इंडिया के थ्रू चाइना के अंदर यूएसए दखल अंदाजी करेगा, तो इस वजह से चाइना और हमारे रिलेशनशिप इतने अच्छे नहीं चल रहे हैं। बट अगर इन दोनों के रिलेशन अगर सुधरते हैं तो हो सकता है भविष्य में हमारे लिए कुछ अच्छे स्कोप्स निकल जाएं, तो ये भी एक पॉजिटिव यहाँ से निकल के आ सकता है। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे Kalainagar के पास हम एक पेन का मॉन्यूमेंट बनाने वाले हैं जो कि Bay of Bengal में बनेगा। देखिए जैसे आपकी प-, पेन की आकृति होती है, इस पेन की आकृति का एक हम मॉन्यूमेंट बनाने वाले हैं। अब इसके लिए क्लियरेंस मांगी थी आपके तमिलनाडु गवर्नमेंट ने, जो कि कोस्टल रेगुलेशन जोन के अंदर आता था एरिया जहां पर ये कंस्ट्रक्शन होनी थी। तो अभी सेंटर की इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने इसके लिए अप्रूवल दे दिया है, लेकिन इसके लिए कुछ शर्तें रखी हैं। देखिए सेंटर ने ये कहा है कि हम इस क्लियरेंस को रिवोक कर सकते हैं, सस्पेंड कर सकते हैं अगर हमें लगा कि आपने हमारी शर्तें नहीं मानी है। तो इसमें पहली जो शर्त रखी गई है वो ये रखी गई है कि तमिलनाडु पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, इसको आपको इन्वायरमेंटल स्टेटमेंट को प्रोवाइड करना होगा। अब अगर ये क्लियरेंस देता है, इसे लगता है कि यहाँ पर इतना ज़्यादा पोल्यूशन नहीं होगा इसकी वजह से, या आप ये कह सकते हैं कि जो मरीन लाइफ है उसके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट कम होगा, तो उस केस में आपको अप्रूवल मिल जाएगा। दूसरी चीज़, आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा आईएनएस अदियार से, और ये कंस्ट्रक्शन से पहले लेना पड़ेगा आपको। तीसरी चीज़ यहाँ पर यह कहा गया है कि टाइम टू टाइम हम मॉनिटर करेंगे इरोजन को और उसको स्टडी करेंगे, ताकि हमें पता रहे कि इस एरिया में किस तरह की जोग्राफिकल डेवलपमेंट हो रही है, ताकि भविष्य के लिए हम तैयार रहें। अब ये जब भी जो आप ये टर्म एंड कंडीशन है ये आपको अपलोड करनी होगी पीडब्ल्यूडी की वेबसाइट पे, ताकि ये पब्लिक डोमेन में रहे। अगर आप इन शर्तों को पूरा करते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह कहा है कि आप इसको कंस्ट्रक्शन कर सकते हो। अब देखिए सबसे पहले आप समझिए यहाँ पर कि कोस्टल जोन क्या होता है, उसके बाद आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। देखिए कोस्टल जोन में आपके जितने भी लैंड फॉर्म्स देखने को मिलते हैं, चाहे आप बे की बात करें, आप गल्फ्स की बात करें, आप बात कर रहे हो जैसे सीज की, आप बात कर रहे हो क्रीक्स की, रिवर की, बैक वाटर की, ये सभी आते हैं आपके। या आप उन एरियाज के बारे में बात करें जहां पर आपको टाइड्स का इंपैक्ट देखने को मिलता है। अब देखिए टाइड के दो पॉइंट्स होते हैं, एक होता है हाई टाइड पॉइंट और एक होता है लो टाइड पॉइंट। मतलब जब हाई टाइड होगी तो इस पॉइंट तक आपका वाटर पहुंचेगा। एक होता है आपका लो टाइड जोन, जो कि लो टाइड जब आती है आपकी उस समय वहां तक आपका वाटर होता है। तो इस एरिया में तो आप कंस्ट्रक्शन कर ही नहीं सकते हैं, मतलब कोस्टल जोन में ये सभी पार्ट्स आते हैं आपके, बे वगैरह सब कुछ आता है।
तो हम यहाँ पर तो कहते हैं कि इस एरिया में तो आप कंस्ट्रक्शन कर ही नहीं सकते हैं। और इवन जो आपका हाई टाइड जोन है इसके आसपास के भी कुछ एरियाज में हम रेगुलेट करते हैं कौन-कौन सी एक्टिविटीज अलाउड कर सकते हैं या कौन-कौन सी नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत कोस्टल रेगुलेशन जोन आपकी पॉलिसी आई थी, जिसके तहत इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री इसको रेगुलेट करती है। अगर बात की जाए ये एरिया इकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा सेंसिटिव एरिया है, क्योंकि यहाँ पर आपको मैंग्रोव्स देखने को मिलते हैं, कोरल्स देखने को मिलते हैं, जो कि सुनामी और साइक्लोन से हमारे को बचाते हैं। साथ के साथ जो आपकी कोस्टल कम्युनिटी है वो फिशिंग के लिए, जो आपकी फिशिंग कम्युनिटी है वो फिशिंग के लिए इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहती है। और ये कहीं ना कहीं जो आपका एरिया है साइक्लोन से सबसे ज़्यादा इम्पेक्टेड होता है। तो हमें यहाँ पर रेजिलियंस इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना पड़ता है, मतलब कुछ इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ता है जो इस तरह के साइक्लोन, जो हैवी विंड चल रही है आपकी, उसको सहन कर सके। तो यहाँ पर हमें कंजर्वेशन और डेवलपमेंट के बीच में एक बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत होती है। अब 2018 में एक नोटिफिकेशन के जरिए हमने कोस्टल रेगुलेशन जोन नोटिफिकेशन 2018 के तहत इसे मेंशन किया था, मतलब इन रेगुलेशन को चेंज किया था। इससे पहले 2011 की आपकी रेगुलेशन होती थी, 1991 की आपकी रेगुलेशन होती थी। अब यहाँ 2018 में जो ये आपकी रेगुलेशन आई थी ये बेसिकली शैलेश नायक कमेटी की रिपोर्ट या रिकमेंडेशन पे आई थी। तो यहाँ पर कुछ एरियाज को डिफाइन किया गया है, बट क्योंकि ये काफ़ी पुराना टॉपिक हो चुका है तो स्टैटिक का पार्ट है, तो थोड़ा बहुत आप स्टैटिक में इसके बारे में देख लेना। प्री प्रोस्पेक्टिव से आपको इतना ही जानना था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे national consumer dispute redressal commission के बारे में, लेकिन पहले आर्टिकल का कंटेक्स्ट समझते हैं। अभी रिसेंटली एक कपल ने केस कर दिया एक हॉस्पिटल के ऊपर। हॉस्पिटल से गलती क्या हुई? देखिए, आपने एक मूवी देखी होगी गुड न्यूज़। अब इस मूवी में क्या होता है कि दिलजीत दोसांझ और अक्षय कुमार के स्पर्म एक्सचेंज हो जाते हैं। ऐसी कुछ negligence एक हॉस्पिटल ने कर दी रियल लाइफ में। अब इसी कारण से इन्हें कंज्यूमर कोर्ट में ले जाया गया इन कपल्स के द्वारा। अब यहाँ आपको दो चीजें समझनी है, एक तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन को, एक आपका इन वीवो फर्टिलाइजेशन को। सबसे पहले हम इन वीवो के बारे में बात करते हैं। देखिए, जो हम नेचुरली रिप्रोडक्शन के लिए प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हैं that is your in vivo fertilization, जहां पर आप with in the body egg को फर्टिलाइज करके बेबी की फॉर्मेशन करते हैं। अब बेबी की फॉर्मेशन में फर्स्ट स्टेज आती है आपकी एम्ब्रियो फॉर्मेशन। तो यहां आप ये देखेंगे कि बॉडी के अंदर ही सब कुछ मैकेनिज्म हो रहा है। अब ये नेचुरली भी हो सकता है प्लस आर्टिफिशियली भी हो सकता है। अब आर्टिफिशियली कैसे? जैसे मान लीजिए कोई पर्सन है, उसके स्पर्म काउंट कम है, या आप ये कह सकते हो कि उसके स्पर्म में मोबिलिटी नहीं है, मतलब इतने मोटाइल नहीं है स्पर्म की वो जाके एग को फर्टिलाइज करे, तो उस समय आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का भी इस्तेमाल किया जाता है यहाँ पे।
तो इन वीवो फर्टिलाइजेशन में आप इसे इंक्लूड करते हैं, बट इन विट्रो इससे टोटली अपोजिट है। जैसे मान लीजिए एक महिला है, उसके वूम यानी कोख में कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से एग फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकती है या वो बेबी को कैरी नहीं कर पा रही है, मतलब इनिशियल स्टेज में। तो यहाँ पर क्या किया जाता है कि एग और स्पर्म को आउटसाइड द बॉडी फर्टिलाइज किया जाता है। जब वो एम्ब्रियो की फॉर्म में बन जाते हैं तो उसे ट्रांसफर कर दिया जाता है वुमन के वूम के अंदर। अगर बात की जाए national consumer dispute redressal commission की, तो ये एक तरह का इनएक्सपेंसिव, स्पीडी और समरी रिड्रेसल कंज्यूमर फॉरम है जो कि अपील हेयर करता है नीचे वाले कोर्ट से जो भी आती है कंज्यूमर रिड्रेसल के लिए। इसको हेड करते हैं या तो कोई सिटिंग या रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। यहाँ पर कोई भी पर्सन अगर हाई वैल्यू केस है यानी मोर देन 1 करोड़ रुपीस उसमें इंक्लूड हो तो उनके लिए यहाँ पर अपील कर सकता है, मतलब कंप्लेंट कर सकता है। इसके अलावा अगर इससे फर्दर किसी को अपील करनी हो तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगी। इस डिसीजन के विद इन 30 डेज ये अपील आगे कर सकते हैं। लास्ट चीज जो आपको याद रखनी है, ये कवर करता है दोनों ही चीजें, गुड्स भी और सर्विसेज भी। ये एक तरह का आपका अपीलेट अथॉरिटी है, ये आपको याद रखना है। जैसे डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट फॉरम होती है आपकी, फिर स्टेट कमीशन है और उसके ऊपर नेशनल कमीशन, और लास्ट में आ जाता है आपका सुप्रीम कोर्ट। तो इस आर्टिकल में इतना ही था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो विजिट की है यूएसए में, तो यूएसए की फर्स्ट लेडी के लिए एक लेबोरेटरी ग्रोन डायमंड हम लेके गए थे। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 2023-24 के बजट में भी इसके बारे में बात की गई है। अब क्योंकि ये इको फ्रेंडली है, इसके लिए माइनिंग नहीं करनी पड़ती है। अब माइनिंग नहीं करनी पड़ती है तो इस वजह से पोल्यूशन कम होता है, तो यही कारण है कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली है और इसी के कारण इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा रहती है। अब इसे बनाने के दो प्रक्रिया हैं, एक है high pressure high temperature technique, एक है केमिकल वेपर डेपोजिशन टेक्निक। अब देखिए high pressure high temperature technique में हम क्या करते हैं, ग्रेफाइट लेते हैं, ग्रेफाइट को एक्सपोज करते हैं अप्रॉक्सीमेटली 1500 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक, प्लस इसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर अप्लाई किया जाता है जिसकी वजह से ये डायमंड में कन्वर्ट हो जाता है। एक मेथड तो ये है। दूसरे मेथड में हम केमिकल वेपर्स का इस्तेमाल करते हैं, मतलब एक चैम्बर लेते हैं, इस चैम्बर में हम कार्बन से रिलेटेड आपकी गैसेस को फिल कर देते हैं, मतलब कार्बन रिच गैसेस को, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो सकती है, कार्बन मोनोऑक्साइड हो सकती है, कोई भी ऐसी गैस। अब यहाँ इसे हीट किया जाता है अप्रॉक्सीमेटली 800 डिग्री सेल्सियस तक। तो इस तरीके से भी आपके लेबॉरेटरी ग्रोन डायमंड्स की प्रिपरेशन होती है। अब इसकी जो केमिकल कॉम्पोजिशन है, फिजिकल आउटलुक है या ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज है, वो नेचुरल डायमंड जैसे ही रहती है। तो इस वजह से भी अब महिलाओं में इनका चलन काफ़ी ज़्यादा है। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो गिफ्ट की गई है दैट इज पेपर मचे, जो कि ओरिजिनेट करती है आपकी कश्मीर रीजन से। अब इसका जो नाम है कलमदान, यानी कि पेन स्टैंड से लिया गया है। अब यहाँ आपको एक दो इन्फॉर्मेशन इसके बारे में ये याद रखनी है कि थर्टीन सेंचुरी में एक मुस्लिम सेंट हुआ करते थे मीर सैयद अली हमदानी।
ये पर्शिया से इस टेक्नोलॉजी को लेके आए थे, जहां पर आप पेपर पल्प या डेकोरेशन या कलरफुल आर्टिफैक्ट का इस्तेमाल करते हैं। इससे vessel, bowl, cup, box, tray, lamps ऐसी बहुत सी चीज़ें बनाई जाती हैं। इसे प्रोटेक्शन दी गई है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन एक्ट 1999 के तहत। अब इससे बेनिफिट ये है कि मान लीजिए मैं सेम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके उत्तराखंड, चंडीगढ़ या कहीं भी कोई चीज़ बना रहा हूँ, चाहे वासल हो, बाउल हो, कुछ भी, तो मैं ये क्लेम नहीं कर सकता कि ये जम्मू कश्मीर का है। अगर मैं ऐसा क्लेम करूँगा तो इसके लिए मेरे को फ़ाइन पे करना होगा, क्योंकि प्रॉपरली एक ज्योग्राफिकल एरिया से इसकी आइडेंटिटी को यहाँ पे लिंक किया गया है। इसके अलावा गिफ्ट बॉक्स में आपकी और भी बहुत सी चीज़ें थी, जैसे अजय दाना घी जो पंजाब से लेके गए हैं, बुदान सैंडलवुड जो कि मैसूर से लेके गए हम, धन्यदान राइस जो कि उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं, गौदान सिल्वर कोकोनट ये वेस्ट बंगाल से है, हिरण्यदान that is gold coin जो कि राजस्थान से बिलोंग करते हैं। अब देखिए यहाँ पर लास्ट में ना दान लिखे हुए हैं सभी के पीछे। तिल दान वाइट तिल है जो आपके तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, जैसे रूपयान दान जो कि सिल्वर कॉइन है आपके राजस्थान के, ऐसी लक्ष्मी और गणेश जी की सिल्वर की मूर्ति लेके गए हैं हम। तो बहुत सी चीज़ें यहाँ पर गिफ्ट की गई हैं इस गिफ्ट बॉक्स में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। तो आपको इसके बारे में याद रखना है कि क्या पता UPSC आपसे जैसे ये जो गोल्ड कॉइन है या सिल्वर कॉइन है राजस्थान के या तमिलनाडु के कोई तिल, वाइट तिल के बारे में आपसे पूछ ले कि क्या इसकी स्पेसिफिक फीचर है, तो आपको थोड़ा बहुत इसके बारे में देखना चाहिए। वैसे इतना ज़्यादा भी इंपॉर्टेंट नहीं है, but still for safety purpose आप एक बार रीड कर लेना। तो इस आर्टिकल में इतना ही था। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम देखेंगे मैप UAE और ईरान का, क्योंकि अभी रिसेंटली ईरान के एक मिनिस्टर ने विजिट किया है UAE को। अब इस मैप में थोड़ा देख लेते हैं। देखिए ये जो रेड से मैं मार्क कर रहा हूँ ये आपका UAE है। इसका लैंड बॉर्डर शेयर करता है ये सऊदी के साथ साउथ में, साउथ साउथ वेस्ट बोल सकते हैं आप। ईस्ट की तरफ आपका ओमान आ जाता है और नॉर्थ में भी यहाँ टिप पे आपका ओमान है। इसके अलावा इसके अपोजिट यहाँ पे आपका ईरान है। ये पूरा एरिया आपका टेरिटरी किसका, ईरान का है। ये वाटर बॉडी आपकी कहलाती है पर्शियन गल्फ, जो कि स्ट्रेट ऑफ हार्मोज के थ्रू गल्फ ऑफ ओमान के साथ लिंक्ड है। ऑल्दो आपको थोड़ा ईरान की लोकेशन के बारे में भी बता देता हूँ यहाँ पे। देखिए ईरान के वेस्ट में आपकी दो कंट्रीज हैं, one is Turkey in the north, मतलब थोड़ा सा नॉर्दर्न साइड में आ जाती है, और यहाँ पर आ जाती है आपकी इराक। अगर नॉर्थ की बात की जाए तो ये कैस्पियन सी है, ये यहाँ पर आपका तुर्कमेनिस्तान है, ये अजरबैजान है, और ये छोटा सा पार्ट है ये अर्मेनिया का है। ईस्ट साइड में इसके अफगानिस्तान और पाकिस्तान आ जाता है, और नीचे वाटर बॉडीज तो मैंने आपको बता ही दी हैं। तो एक बार कमेंट बॉक्स में इन सभी कंट्रीज के बारे में ज़रूर से लिखना ताकि आपको याद रहे एग्जाम में। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे मणिपुर के बारे में। देखिए मणिपुर का हमने मैप तो पहले ही देख लिया है, अब यहाँ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात करेंगे। देखिए रिसेंट टाइम में आपको पता है कि जो यहाँ पर मीती ट्राइब देखने को मिलती थी, प्लस जो आपकी कुकी ट्राइब है, इन दोनों के बीच में क्लैशेस चल रहे थे, जिसकी वजह से स्टेट में राइट्स लाइक सिचुएशन थी, मतलब सिचुएशन काफ़ी ख़राब थी।
अब ऐसी हालतों में इकोनॉमी तो यहाँ पर वर्क नहीं कर रही होगी, मतलब कहीं ना कहीं जो दुकानें हैं, जो सभी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं, वो लगभग बंद रहेंगी। अब ऐसी केसेस भी जिन्होंने बैंक से लोन ले रखा था तो उनके लिए बैंक लोन चुका पाना बहुत मुश्किल रहेगा। तो यहाँ पर उन लोन्स को रीस्ट्रक्चर और रीशेड्यूलिंग के लिए स्टेट ने कुछ प्रोविजंस इन्वोक किए हैं आरबीआई के। अब आरबीआई के बारे में आपको थोड़ी बहुत बातें पता होनी चाहिए कि आरबीआई एक्ट 1934 के तहत आरबीआई को पावर मिलती है। ओरिजिनली ये एक प्राइवेट सेक्टर बैंक था, बाद में इसे नेशनलाइज कर दिया गया। अब इसके फंक्शंस के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। तो सबसे पहली बात ये है कि जो नोट्स हैं, जो करेंसी हम इशू करते हैं, यानी कॉइन्स नहीं सिर्फ नोट्स, इनकी प्रिंटिंग का काम आपके आरबीआई के पास है। ये बैंकर्स का बैंक है, मतलब एसबीआई आरबीआई के पास ही आपका आके पैसे मांगता है अगर इनकेस इन्हें कभी ज़रूरत हो, या बैंक के पास कोई सरप्लस मनी है तो वो भी इन्हीं के पास आके जमा होती है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर ये गवर्नमेंट का भी बैंक है, जैसे आपने सुना होगा गवर्नमेंट सिक्योरिटी इशू गवर्नमेंट करती है, बट गवर्नमेंट के बिहाफ पे उसे बेचता आरबीआई है। फिर भारत के अंदर जो एक्सचेंज रेट है इसको मेंटेन करने का काम भी इसी को दिया गया है आरबीआई को। अब इसे कैसे मेंटेन करते हैं, जैसे हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व में डॉलर पड़ा है, अब मान लीजिए डॉलर जो है इसकी वैल्यू इंक्रीज हो रही है और इंडियन रुपी की वैल्यू जो है वो डेप्रिशिएट कर रही है, तो यहाँ पर हम मार्केट में अपने फॉरेक्स अकाउंट में से कुछ डॉलर्स निकाल के मार्केट में इंड्यूस कर देंगे, जिससे डिमांड और सप्लाई के बीच में इक्विलिब्रियम आएगा और इससे रुपी की वैल्यू स्टेबलाइज होती है। तो कहीं ना कहीं ये मैनेज करता है आपके फॉरेन करेंसी एक्सचेंज को भी। अब इसके अलावा इन्हें जिम्मेवारी ये भी दी गई है कि आप कैसे इकोनॉमी के अंदर इन्फ्लेशन को मेंटेन करते हैं, यानी आप प्राइस जो स्टेबिलिटी है उसके लिए किस तरह से वर्क करेंगे। अब देखिए, आपको सभी को पता होगा इन्फ्लेशन को मॉनिटर करने के लिए या कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट का भी अपना रोल है और साथ के साथ आरबीआई का भी है, सेंट्रल बैंक का भी है। तो इसी जिम्मेवारी को निभाने के लिए टाइम टू टाइम आपकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होती है। लास्ट चीज़ जो आपको ये याद रखनी है कि मान लीजिए एक बैंक है एक्स वाई जेड, अगर ये बैंक डिफॉल्ट करने की कगार पे है, अगर इसे कुछ पैसे चाहिए तो यहाँ पर आरबीआई इनकी मदद करता है और इसी को कहा जाता है कि ये लेंडर है लास्ट रिजॉर्ट का। अगर कोई बैंक को बहुत अर्जेंसी में पैसा चाहिए तो वो आरबीआई से आके पैसा उधार ले सकता है। और ये कंट्रोल करने के लिए आपका रेपो रेट वगैरह रहता है, या आपको या बैंक रेट रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे मत्स्ययान 6000 के बारे में या समुद्रयान मिशन के बारे में। देखिए, जैसे हमने स्पेस सेक्टर में इसरो बनाया, इसरो बनाने के बाद आज तक हमें कभी पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ी है, क्योंकि इसरो ने बहुत बेहतरीन काम किया है स्पेस सेक्टर में। तो सेम उसी तर्ज पे हम अंडर वाटर भी काम करना चाहते हैं। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के साथ आकर इसरो काम कर रहा है। अब मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के बिहाफ पे यहाँ पर काम कर रहा है आपका national institute of ocean technology.
अब इन्होंने मत्स्ययान 6000 बनाने की सोची है। इसे बनाने के पीछे रीज़न ये है कि हम समुद्र के अंदर एक्सप्लोरेशन करना चाहते हैं। जैसे समुद्र की तलहटी में कुछ बहुत रेयर मिनरल्स मिलते हैं, आपके मेटल्स मिलते हैं, हम उनको एक्सट्रैक्ट करने के लिए क्या कर सकते हैं इसके बारे में एक्सपेरिमेंटेशन में आपका मत्स्ययान 6000 हेल्प करेगा। यहाँ 6000 का मतलब ये है कि हम 6000 मीटर तक नीचे डेप्थ में जाना चाहते हैं। अब इसके बारे में हम बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि टाइटन नाम का एक सबमर्सिबल था जो कि टाइटैनिक पे कुछ टूरिस्ट को लेके गया था, लेकिन वो टूरिस्ट अब लौट के वापस नहीं आए और हमें ये भी नहीं पता लग पा रहा है कि टाइटन है कहाँ, कहाँ गायब हो गया। अब अटलांटिक में डूबे इस जहाज के पीछे वैसे भी टूरिस्ट का बहुत क्रेज है, तो कुछ गए थे पर टाइटन कहीं ना कहीं डूब गया, तो उसके बाद उनका पता नहीं लग पा रहा है। तो यहाँ पर इसी चीज़ को लेके कुछ हमारे डाउट्स थे मत्स्ययान 6000 के लिए, तो इन्हीं को एड्रेस करते हुए मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने कुछ चीज़ें बताई हैं। जैसे इसमें सिंथेटिक फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है जो कि एक तरह का फ्लोटिंग डिवाइस है। अगर मान लीजिए आपका जहाज यानी ये सबमर्सिबल वापस ऊपर नहीं आ पा रहा है तो उस केस में ये आप सिंथेटिक फॉर्म को ऊपर रिलीज करेंगे, जिससे आपकी लोकेशन ट्रैक हो सकती है, मतलब आपकी फिजिकल लोकेशन को ट्रेस करने में ये हेल्प करेगा। यहाँ हमने इसे बनाया टाइटेनियम से, जो कि स्ट्रॉन्ग भी है और लाइटर भी है। इसकी जगह हम कार्बन फाइबर का भी इस्तेमाल कर सकते थे, बट उतनी स्ट्रेंथ और उतना लाइटनेस नहीं हमें देखने को मिल रहा था। अगर हम स्टील को इस्तेमाल करते तो उसमें इरोजन का खतरा था और वो भारी भी बहुत था, तो वो रीफ सरफेसिंग में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते थे। तो इस वजह से हमने यहाँ पर कोशिश की है कि हम टाइटेनियम का इस्तेमाल करें। लास्टली आपको याद रखना है कि मत्स्ययान की जो शेप है वो स्फेरिकल रहेगी, ताकि सभी जगह से इक्वल प्रेशर क्रिएट हो और आपकी जो यान है यानी कि ये जो मत्स्ययान 6000 है इसके ऊपर डैमेज कम से कम हो, क्योंकि जब आपका अनइवन प्रेशर होगा तो इसकी वजह से वाहन के ऊपर यानी जो ये मत्स्ययान 6000 है इसके ऊपर डैमेज आ सकता है, जिससे अंदर जो क्रू मेंबर है उनकी जान को संकट आ सकते हैं। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में आपको इतना ही जानना था। अगर आपको हमारे Handwritten Notes को डाउनलोड करना है तो आप हमारा चैनल यानी UPSC मंच टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं इस क्यूआर कोड को स्कैन करके। आज के लिए इतना ही था, धन्यवाद।